तो जैसे कि सबको पता है कि 8th semester closing mode में आ रहा है, April महिना almost खदम होने पे है और May start हो रहा है and which is the last month of your engineering, तो 8th semester intensive की जो भी update है ये वाले वीडियो में मैं cover करने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्थ दरूशे दिखीगा अब देखे, updates में मैंने आपको already up to date रखा था with the starting of your semester की किस तरह से हो और सब कुछ है, तो देखे, यहाँ पे मैंने जिस तरह से starting किया था, कि यहाँ पे आपको presentations देने होंगे, बीच पीच में reports देना होगा और at the end आपको यहाँ पे सब कुछ एक साथ submit करके, एक final presentation और एक final viva के साथ आपका यहाँ पे 8th semester सवाब्त होने वाला था, तो यह मैंने already आपको up to date रखा था, यह सारी information के साथ, तो यह वीडियो में मैं आप आखरी जो last phase आपका बचता है, उस पे मैं आपको बहुत अच intensive का primary and secondary report जो presentation था, वो खतम हो चुका होगा, क्योंकि यहाँ पे GTO ने clearly बोल के रखा था, कि आपको यहाँ पे reports या फिर presentation देने होंगे with the every month and ठीक है, तो अब यहाँ पे एक आपका होगा final presentation की जसमें आपकी पूरी intensive की summary आ जाएगी, कि आपने किया क्या है, कौन सी कमनी थी technology पर काम किया है, आपने क्या काम किया है, क्या आपने सीखा है, वो सब कुछ पहला point यानि की presentation में आपको कवर करना होगा, point number two is your second final semester, report की report के अंदर क्या होगा, कि report के अंदर जो PPT में जिस तर आप समझा रहे हो, वही सब कुछ यहाँ पे आपके report में आने वाला है, कि कुछ किया है, A to Z वो आपको intensive का report बनाना होगा, report में आपको सिखा दूँगा कि किस तरह से report बनाना है, इसका format आपको online available मिल जाएगा, but report में आपको definitely सिखा दूँगा, so this is your point number two where you have to create your report, now point number three is कि अभी आप यहाँ पे तैयारी में रहे कि आप जो report बना रहे हो, वो जैसे अपरूव हो जाए आपकी faculty के पास से, तो आपको इसका thesis बनाना होगा, thesis यानि कि hard binding आप जो भी बोलते हो, तो मैं यहाँ पर फटा फट से Google के उपर, आपको समझा देता हूँ कि hard binding book होता क्या है, ठीके, तो दीखे, यहाँ पर जो यह book का image है ना, इसको बोलते है thesis या फि दिखा होता है, वो यहाँ पर होता है, university का नाम, यहाँ पर होता है, internship report, नीचे आपकी faculty का guidance होता है, तो यह सब कुछ आपकी college की faculty आपको यहाँ पर material प्रोवाइट कर देगी, कि यहाँ पर title पर क्या देना है, वो सब कुछ यहाँ पर आपको देना होगा, आप यहाँ पर और अगर आप यहाँ पे कोई भी query search करोगे कि GTU final internship report, thesis या फिर hard binding तो फिर यहाँ में मैंने पिछले साल मेरा ही बनाया था देखे यह वाला वीडियो मैंने पिछले साल create किया था कि जसमें मैंने आपको example के साथ समझाया था तो यह सब कुछ आप यहाँ पे मतलब देख सकते हो पिछले साल इस साल में up to date नया सब कुछ data डालके मतलब फिर से दिखा दूँगा but as of now just be ready to create this kind of a thesis this is your point number 4, sorry point number 3 once you complete with all of this point now point number 4 will come and that is the how you can perform in the external Viva तो उसके लिए भी मैं आपको तयार ही कर दूँगा but external Viva में कुछ नहीं होने वाला है आपने जो भी report में लिखा होगा उसमें से सवाल आएंगे अगर report में आपने यह लिखा था कि मेरी पूरी internship angular के उपर थी तो आपको पूछेंगे कि देखे angular का use क्या है किस तरह से आपने angular use क्या देखे प्रेजेंटेस ने project related कुछ नहीं पूछ सकते क्योंकि आप जहां internship कर रहे हो वहां की policies होती है और वो policies यहां पर क्या होता है वो policies में सब कुछ लिखा होता है कि आप यहां पर data display नहीं कर सकते किसी को यहां पर publicly बोल नहीं सकते report के अंदर नहीं लिख सकते तो मेरी यहां पर एक ही advice रहेगी कि आप क्या कीजिए आप यहां पर सबसे पहले देखिए कि आप जो लिख रहे हो वो आप company के पास जाके HR के पास से approve कर वा लीजे जैसे ही HR approve कर देता है उसके बाद वो report आप अपनी faculty को display कीजिए क्योंकि अगर without HR approval आप कुछ information leak कर रहे हो company को confidential information then you will land it in the trouble so the better thing is first get compliance status from the HR and then after proceed to your final semester वाइवा external वाइवा and get approval from your faculty तो यह एक best practice रहती है तो यह सारी updates मैंने आज के लिए आपको दी थी इसके अलाव मेंने यहां पर जो भी बोला है कि अगले वीडियो में cover करूंगा वो definitely में cover करूंगा so that's it for today's video अगर आपको इसके अलाव को स्पीड आउट है then feel free to ask me in the comment section thank you bye bye